Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ भेज मेयोनीज sandwich. झटपट बन के तैयार हो जाती है तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ट्राई करने के बाद अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप यहाँ पे अपने मनपसंद की सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर लिए हैं एक टमाटर, एक प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ता। सबका हम छोटा छोटा टुकड़ा कर लिए हैं। एक बाउल में डाल करके दो टेबल स्पून मेयोनीज डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अच्छे से हम मिक्स कर लिए हैं। यहाँ पर हम ब्रेड लिए हैं छः। तो एक में हम लगाएंगे ग्रीन धनिया की चटनी है और एक में टोमेटो केचप। इसी तरह से सारे ब्रेड में हम लगा लेंगे। जिस पर हम धनिया की चटनी लगाए हैं उस पर जो स्टफिंग तैयार किए हैं वो डाल के अच्छे से स्प्रेड कर दें। ऊपर से हम टोमेटो केचप वाली ब्रेड इस पर से डाल करके हल्का प्रेस दे के इसको चिपका देंगे। तो इसी तरह से सारे ब्रेड को हम कर लिए हैं। इधर चूल्हे पे रखे हैं नॉन स्टिक तावा, इसको तेल या घी से ग्रीस कर दें। यहाँ पर हम फ्लेम को लो रखेंगे। अब ब्रेड पर से ऊपर से थोड़ा थोड़ा घी लगा दें। सारे ब्रेड को हम एक ही साथ डाल देंगे, इसलिए कि तवा बड़ा साइज का है। ऊपर से एक बड़ा सा प्लेट डाल के और कोई वज़न वाला चीज़ डाल दे जिससे अच्छे से ब्रेड चिपक जाए। तो मैं इसको एक बार पलट देती हूँ। नीचे से ब्राउन हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अच्छे से ब्रेड दोनों साइड से बेक हो गया है। मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तेज़ नाइफ से इसका मैं कट करूँगी इस तरह से। एक कट करके मैं आपको दिखाती हूँ कितना CREAMY अंदर से इसका स्टफिंग दिख रहा है। तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या ग्रीन चटनी या टोमेटो केचप के साथ सर्व करें। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी रेसिपी? अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के।